नमस्कार दोस्तों 25 अप्रैल और 25 अप्रैल को फिर से एक बार अपने चैनल के माध्यम से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करते हुए एक एक रुपये पचहत्तर पैसे का स्टॉक और इस स्टॉक पे कितनी पोटेंशियल रखता है जो ये स्टॉक आपको आने वाले टाइम में करोड़पति बना सकता है, ऐसा मैंने थंबनेल पे लगाया है। तो अभी हम लोग देखेंगे इस स्टॉक का नाम, स्टॉक का काम और स्टॉक को एक आगे हम लोग जजमेंट करेंगे कि इस स्टॉक पे पैसा लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इस पर्टिकुलर स्टॉक पे हमें कमेंट्स आए थे, तभी मैं ये वीडियो इस पे कंपोज कर रहा हूँ। अदरवाइज़ इस पे हम लोग कवर नहीं करते हैं इस स्टॉक को। इस स्टॉक पे एक अच्छी मोमेंटम आई थी पिछले साल और उसके बाद इस स्टॉक पे बहुत सारे लोग फंस गए। देखिए, स्टॉक का नाम none other than JP Associates Limited है और जेपी एसोसिएट्स लिमिटेड पे काफ़ी सारे लोग एक्चुअली में पैसा लगाने के लिए उत्सुक है। भैया पैसा सेव करके रखिए, किसी दूसरे स्टॉक पे लगा लीजिएगा। ये एक रुपये पचहत्तर पैसे का स्टॉक आपको दिख तो रहा है, बट एक्चुअली में ये इतना ज़्यादा नीचे चला जाएगा और ये ऑपरेटर्स के वजह से ये स्टॉक्स अभी अभी अपर सर्किट लगा रहा होगा, तो रिलायंस कम्युनिकेशन भी अपर सर्किट लगा रहा, तो क्या अपना सारा पैसा आप उस पर लगा दीजिएगा। मैं कुछ चीज़ें आपको दिखाऊंगा जिसके बाद आपको भी लगेगा इस स्टॉक पे पैसा नहीं लगाना चाहिए। और मुझे भी ऐसा लगता है, अगर मुझसे कोई पूछेगा, मैं किसी को भी ये नहीं कहता हूँ कि आप हमारे कहने पे सारा काम करें, क्योंकि आपका पैसा आप फाइनेंशियल फ्रीडम के तौर पे इंडिया पे है, आप कुछ भी कर सकते हैं। मेरा ये मानना है कि इस पर्टिकुलर स्टॉक पे एक रुपया पचहत्तर पैसे का एक शेयर लेना भी बहुत बड़ी बेवकूफ़ी होगी, ऐसा मेरा मानना है। मैं गलत भी हो सकता हूँ। चलिए, ऐसा मैं कह क्यों रहा हूँ, तो देखिए यहाँ पे प्रमोटर्स की अड़तीस परसेंट की हिस्सेदारी और अड़तीस परसेंट के बाद अभी देखिए हाल फिलहाल में हुआ क्या है। तो ये शेयर होल्डिंग पैटर्न्स आपको सारी चीज़ें बता देगी। अभी मैंने थोड़ी देर पहले एक वीडियो पोस्ट किया था जिसमें म्यूचुअल फंड एफ I S पैसा लगाने के लिए आगे बढ़ रहे हैं और ये एक ऐसा स्टॉक है जिसमें प्रमोटर्स ही अपनी हिस्सेदारी बेच रहे हैं। दिसंबर 2019 में इन्होंने देखिए इंक्रीज्ड किया है, प्लीज जो पर प्रमोटर्स की होल्डिंग है वो 20 परसेंट और गिरवी बढ़ी है। F I Is have decrease their holdings, आप देख रहे हैं जिनको माल खरीदना चाहिए एफ I Is और एफ पी I's, तो ये फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स और ये सभी क्या कर रहे हैं, पैसा निकाल रहे हैं, बाहर आ रहे हैं, अपनी होल्डिंग्स को डिक्रीज कर रहे हैं। ठीक है, तो आप देख पा रहे हैं। और ये कौन से क्वार्टर पे है, दिसंबर 2019 क्वार्टर है। म्यूचुअल फंड्स मार्जिनली चेंज्ड, मतलब बहुत ही माइनर चेंज हुआ, बट पैसा किसी ने भी नहीं लगाया।
और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी वही चीज़ है, जितने भी रेड कलर में दिख रहा है that means किसी ने होल्डिंग्स बढ़ाई नहीं, या तो घटाई है, या फिर आ, या फिर थोड़ा सा इतना परसेंटेज कम किया है कि इसे कैलकुलेट नहीं किया जाएगा। तो किसी ने भी होल्डिंग्स नहीं बढ़ाई है और, और कोई माल इसको ख़रीदना नहीं चाहता है। सिर्फ मार्केट में यही हवा है कि इसमें राकेश झुनझुनवाला जी ने पैसा लगाया है तो इस स्टॉक पे बाइंग करनी चाहिए, ठीक है। तो मैं एक चीज़ कहता हूँ कि आ, हर कोई hundred percent, nobody is hundred percent perfect in any kind of a work, कोई भी हंड्रेड परसेंट परफेक्ट है नहीं है। तो देखिए लोगों से थोड़ी सी मिस्टेक हो जाती है, हो सकता है जेपी एसोसिएट्स उनका एक ऐसा बीट होगा जिसमें उनको लॉस का सामना करना पड़ रहा, तो वो एक बड़े इन्वेस्टर्स है, उनको इसके लॉस से कुछ लेना देना नहीं है। लेकिन आपको अगर लॉस होगा तो आपको क्या होगा, आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होगी, क्योंकि काफ़ी मेहनत के पैसे हैं। और ये जो एक रुपये सत्तर पैसे पचहत्तर पैसे के जो स्टॉक्स होते हैं, मैं ये नहीं कहता हूँ कि हर स्टॉक्स बुरा है, कोई स्टॉक ऐसा भी है जिसके फंडामेंटल्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, जो मैं अपने चैनल पे वीडियो के माध्यम से कवर भी करता हूँ। तो मैं ये नहीं कहता हूँ कि एक रुपये पचहत्तर पैसे का स्टॉक बुरा होता है, दो रुपये का पाँच रुपये का, ऐसा नहीं है। स्टॉक्स बढ़िया बट फंडामेंटली स्ट्रांग हो तब तो अच्छा लगता। मैं पाँच साल का चार्ट खोलूँगा और आपके पास चर्चा करने की कोशिश करूँगा। तो एक मिनट, देखिए मैंने ये चार्ट इसलिए लगाया कि ये जो आप उछाल देख पा रहे हैं ना, ये वही टाइम फ्रेम था जब राकेश झुनझुनवाला ने जी ने इस पे पैसा लगाया था। आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे एक डिप आई थी जो इसको चौंतीस तीस रुपये तक लेके चली गई थी। आप यहाँ पे देखिए इस जगह पे, इस जगह से जो ये उछाल आई है ना, ये उसी के वजह से आई थी। और उसके बाद स्टॉक धीरे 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 करके ये स्टॉक नीचे ही चलता गया। तो देखिए इनसाइड में बहुत सारी चीज़ें होती हैं, सिर्फ नाम पे अगर माल उठाया जा रहा तो उनको देख के मैं पैसा लगाऊं, ऐसा तो मेरा मानना बिल्कुल भी नहीं है। आप स्टॉक मार्केट में हैं, इतने सारे पैरामीटर्स, इतने वीडियोस को कवर करते हैं, तो वीडियोस में जो चीज़ें दिखाई जाती है, अभी तो मैं आपको वो वेबसाइट भी दिखा रहा हूँ जिस वेबसाइट से मैं आपको वीडियोस कवर करता हूँ। मैं समझता हूँ इन सभी चीज़ों को कि एक रिटेल निवेशक के लिए सारी चीज़ें देखना इम्पोर्टेंट, एक्चुअली में समझ में नहीं आता कि क्या चीज़ें देखूँ। तो वीडियोस में जो चीज़ कवर की जाती है, जैसे मार्केट कैप, उसके बाद ये रिटर्न ऑन इक्विटी, अगर आप किसी पे पैसा लगाने तो ये minus negative more than 25 percent हो तो अच्छा है। डिविडेंड डिविडेंड दे रही है कि नहीं दे रही है कंपनी, सेल्स ग्रोथ कंपनी की कैसी जा रही है, उनका डेट कैसा है, प्रमोटर्स की होल्डिंग में कोई छिड़कानी है या नहीं है, ये सारी चीज़ें इतने पैरामीटर्स पे अगर परफेक्ट कोई स्टॉक उतर जाता है तो आप समझ जाइएगा कि स्टॉक में दम है। उसके बाद आप आइएगा नीचे रिजल्ट्स पे, रिजल्ट्स को कवर कीजिएगा। रिजल्ट्स को देखने के लिए यहाँ पे सेल्स का डेटा है 2018 के तीन क्वार्टर, चार क्वार्टर, तीन क्वार्टर के रिजल्ट्स यहाँ हैं और 2019 के चारों क्वार्टर के रिजल्ट यहाँ पे है। क्या कंपनी का सेल्स बढ़ रहा तो डेफिनेटली आपको नज़र आएगा कि नहीं बढ़ रहा।
क्या कंपनी में प्रॉफिट हो रहा है? तो कंपनी में प्रॉफिट नहीं हो रहा, पूरे के पूरे लॉस पे जा रही है कंपनी, हर क्वार्टर पे लॉस पे जा रही है। इनको इंटरेस्ट कितना पे करना पड़ रहा? तो देखिए इंटरेस्ट बढ़ता ही जा रहा। इंटरेस्ट क्यों बढ़ रहा? क्योंकि इस इन्होंने माल उधार में ले रखा, और उधार कहाँ पे नज़र आएगा? तो ये है बोरोविंग, ठीक है, ये सिर्फ बढ़ रहा और कुछ नहीं बढ़ रहा। तो ये सभी चीज़ें एटलीस्ट देख सकते हैं। आपको मैंने इस वीडियो पे सारी चीज़ें दिखा भी दिया। क्या जेपी एसोसिएट्स प्रॉफिट कमा सकता? मुझे बिल्कुल भी नहीं लगता है कि प्रॉफिट कमाएगी। एनसीएलटी पे आ, चली जा चुकी है और एनसीएलटी में सारी चीज़ें अब क्लियर होगी। जेपी जेपी एसोसिएट में अभी बिल्कुल भी आ, पैसा लगाने का किसी भी तरह के कोई भी फंडामेंटल्स आपको लगते हैं, आप इस वीडियोस पे खुद ही कमेंट कीजिएगा हमें कि जी हाँ, जेपी एसोसिएट्स में पैसा लगाने के लिए पूरी तरीके से तैयार है। किसी के बातों में ना जाएं दोस्तों। देखिए चैनल पे आप अगर हैं तो ही चैनल है, अगर आप नहीं रहेंगे तो चैनल कुछ नहीं कर सकता, ना मैं कुछ कर सकता हूँ। आप हैं तो मैं दिखाने के लिए वीडियोस कंपोज करता हूँ, आप नहीं रहेंगे तो चैनल में वीडियोस अपलोड करना किसी तरह का कोई मतलब ही नहीं बनेगा। तो आप कब रहेंगे? जब आपको हमारे चैनल पे बिलीव रहेगा। तो मैं ऐसा काम ही नहीं करूँगा जिससे आपका बिलीव टूटे, ठीक है ना। तो मैं बिलीव बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। आप लोग इस चीज़ को खुद से भी देखिए, क्योंकि कई सारे ऐसे स्टॉक्स हैं जिन्हें आप बाइंग कर लेते होंगे, तो आप एटलीस्ट इसे देख सकते हैं उसके बाद, क्योंकि सभी लोग लोगों की क्वेरीज कंप्लीट करना एक आदमी के बस में बिल्कुल भी नहीं है। तो इस चीज़ को समझिएगा और इन सभी चीज़ों को देखने के बाद ही पैसा लगाइएगा, ऐसा मेरा मानना है। मैं गलत भी हो सकता हूँ, आप अपने फाइनेंस के खुद मालिक हैं, आप जहाँ चाहे वहाँ पैसा लगा सकते हैं। अगर मुझसे कोई पूछेगा तो मैं इस पर बिल्कुल भी पैसा नहीं लगाऊंगा। यही मेरा उद्देश्य था इस वीडियो पे आपको एक चीज़ दिखाने का, इसीलिए मैंने थंबनेल पे लिखा कि ये डेढ़ रुपये का स्टॉक आपको करोड़पति बना देगा, कि बहुत सारे ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो को देखें, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो कमेंट में ये ना लिखिएगा कि आपने थंबनेल पे कुछ और लिखा था और वीडियो में कुछ और बोल रहे हैं। तो चलिए इस वीडियो पे इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद हमारे चैनल विजिट करने के लिए। बहुत सारे अच्छे अच्छे स्टॉक्स आने वाले हैं चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें। Thank you.